Hello everyone, welcome again. Last video में हमने डीनेचुरेशन ऑफ डीएनए स्ट्रैंड्स के बारे में पढ़ा था। जब मैं आपको ये बायोटेक्नोलॉजी के जो बेसिक्स हैं उससे रिलेटेड वीडियो बना रही हूँ, जिसमें मैं आपको जो डीएनए के बारे में भी बता रही हूँ, डीएनए की स्ट्रक्चर वगैरह इसके बारे में बता रही हूँ। तो आज हम पढ़ेंगे, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is organisation of DNA in the cell. देखो, हमें पता है कि हमारा जो डीएनए होता है वो बहुत बड़ा होता है। मैं स्पेशली यूकैरियोट्स की बात कर रही हूँ। तो जो यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें डीएनए का जो अमाउंट होता है वो ज़्यादा होता है और डीएनए जो होता है वो बड़ा होता है साइज़ में। तो हमें एक छोटे से न्यूक्लियस के अंदर उसको कवर करके रखना बहुत ज़्यादा हमारे लिए एक हैक्टिक चीज़ हो जाती है, क्योंकि हमें पता है कि जो हमारे न्यूक्लियस का डायमीटर है वो टेन माइक्रोमीटर है लगभग, और जो हमारा डीएनए होता है वो टू मीटर लॉन्ग होता है पर पर सेल। अगर मैं बात बताऊँ तो पर सेल में हमारे पास टू मीटर लॉन्ग जो है डीएनए होता है, और इतने ज़्यादा बड़े डीएनए को एक छोटे से न्यूक्लियस के अंदर मैनेज करना थोड़ा ही हमारे लिए प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म हैं, उनके अंदर एक स्पेशल तरीके की पैकेजिंग होती है जिसके थ्रू हम अपने जो डीएनए को, जो कितना बड़ा साइज़ में है, उस डीएनए को हम छोटे से न्यूक्लियस के अंदर कवर कर सकते हैं। तो यही यहाँ पे यहाँ पे बताएंगे कि क्या होता है। सबसे पहले हम प्रोकैरियोटिक डीएनए की ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करते हैं तो प्रोकैरियोटिक डीएनए का ऑर्गेनाइजेशन बहुत सिंपल होता है, क्योंकि इसके पास सिंगल क्रोमोसोम होता है जिसकी वजह से वो एक डबल स्टैंडर्ड फॉर्म में कवर रहता है न्यूक्लियस के अंदर। और क्योंकि यहाँ पे एक वेल मेम्ब्रेन न्यूक्लियस नहीं होता है, डीएनए नहीं होता है, तो इस वजह से हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। हम उसको न्यूक्लियोइड के अंदर उसको वो पैकेजिंग एक तरीके से साइटोप्लाज्म के अंदर ही रहती है, और वो डबल स्टैंडर्ड सॉरी वो डबल स्टैंडर्ड सिंगल क्रोमोसोम होता है जो अपने आप को सर्कल में कवर करके रखता है। तो इस टाइम पे प्रोकैरियोट के लिए ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन की हमें ज़रूरत नहीं होती। बट अगर हम यूकैरियोटिक डीएनए की बात करें तो यहाँ पे हमें ऑर्गेनाइजेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि यूकैरियोटिक डीएनए साइज़ में बड़ा होता है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ स्टेप बताऊंगी कि किस तरीके से जो डीएनए पैकेजिंग है वो यूकैरियोट के अंदर होती है। लेकिन उससे पहले आपको हिस्टोन के बारे में जानना ज़रूरी है। देखो, जब हमारे पास डीएनए होता है और डीएनए जो है वो न्यूक्लियस के अंदर रहता है, तो अगर मैं प्रोकैरियोटिक डीएनए की बात करूँ तो इसके अंदर तो ये कुछ इस तरीके से होता है कि ये डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर फॉर्म में रह जाता है। लेकिन यहाँ पे भी किसके साथ अटैच होता है, कुछ प्रोटीन के साथ अटैच होता है, जिन प्रोटीन्स को हम क्या बोलते हैं, कैटायंस, पॉलीएमाइंस प्रोटीन्स होती हैं वो, जिनके साथ ही अटैच होता है पूरा का पूरा डबल स्टैंडर्ड डीएनए, और यहाँ पर ये पैकेजिंग हो जाती है इसकी न्यूक्लियोइड के अंदर। इसी तरह यूकैरियोटिक डीएनए में भी एक प्रोटीन होती है जिसका नाम होता है हिस्टोन। हिस्टोन एक ऐसी प्रोटीन है जिसके साथ डीएनए अटैच होता है और डीएनए अटैच डीएनए रैप होता है इस हिस्टोन प्रोटीन के अराउंड, और उसके बाद वो पैकेज होता है हमारे न्यूक्लियस के अंदर। तो देखो, In the eukaryotic cell, the DNA is associated with various protein to form chromatin, which then gets organized into compact structure, namely chromosome. मतलब पहले देखो डीएनए होगा, डीएनए टू मीटर लॉन्ग होता है, उसके बाद वो डीएनए हिस्टोन प्रोटीन के अराउंड रैप होगा। मैं एक उसको आपको एक डायग्राम की फॉर्म में भी समझाऊंगी, नॉर्मली अभी समझ लो। डीएनए है, डीएनए हिस्टोन के अराउंड रैप हो गया और उसके बाद उसके बाद एक उसकी एक स्ट्रक्चर बनेगी रैपिंग के बाद, जिसको हम न्यूक्लियोसोम बोलते हैं। और वो न्यूक्लियोसोम जब बहुत सारे न्यूक्लियोसोम अरेंज हो जाते हैं तो हमारे पास एक क्रोमेटिन आता है, और जब क्रोमेटिन और ज़्यादा कंडेंस हो जाता है तब हम उसको क्रोमोसोम बोल देते हैं। तो ये पूरी एक प्रोसेस होती है पैकेजिंग की डीएनए की न्यूक्लियस के अंदर। हिस्टोन की स्ट्रक्चर के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो हिस्टोन की स्ट्रक्चर की हम बात कर लेते हैं। देखो आ, मेरे हिसाब से हम नेक्स्ट पेज पे इस चीज़ को डिस्कस करते हैं तो बेटर रहेगा। हाँ, यहाँ पे देखो हिस्टोन की प्रोटीन की स्ट्रक्चर के बारे में आपको बताती हूँ। I hope ये आपको क्लियरली विजिबल हो रहा होगा। देखो ये एक मान लो हिस्टोन की स्ट्रक्चर मैं बना रही हूँ। हिस्टोन के पास यहाँ पर H two A, H two B, H three और एच फोर, ये जो मैं बोल रही हूँ, जो मैं सर्कल बना रही हूँ, ये चीज़ है। ये है हमारे पास एच टू ए, ये है एच टू बी, ये है H three and this is H four. ये इसकी सब यूनिट है, ये जितनी भी मैंने बनाई है चार सब यूनिट होते हैं और ये पेयर में होती हैं। ये भी टू ने टू होगी नंबर में, ये भी नंबर में टू होगी, ये भी टू होगी और ये भी टू होगी। तो टोटल हमारे पास ये एट सब यूनिट है, दो चार छः आठ, इसीलिए हम इसको हिस्टोन ऑक्टामर बोलते हैं। और इसके अराउंड हमारे पास डीएनए रैप होता है, कितने टर्न में, अप्रोक्सली 150 बेस पेयर यहाँ पर इसके रैप होते हैं। ये डीएनए है और इसके 150 बेस पेयर जो हैं वो इस प्रोटीन के ऊपर अटैच होते हैं। याद रखना हिस्टोन प्रोटीन हमेशा पॉजिटिवली चार्ज्ड होती है और डीएनए आप सब जानते हो it is negatively charged, right. तो इस तरीके से ये हिस्टोन के ऑक्टामर है और यहाँ पर ये रैप हो जाते हैं इसके अराउंड, ठीक। अब यहाँ पर ये हिस्टोन ऑक्टामर है, लेकिन यहाँ पर एक और हिस्टोन, जब दूसरा हिस्टोन अटैच होगा, मान लो यहाँ पे एक सेकेंड हिस्टोन की ऑक्टामर है, यहाँ पर इसी ऑक्टामर को और इस ऑक्टामर को अटैच करने के लिए हमारे पास एक और सब यूनिट होती है that is H one, जिसको हम बोलते हैं लिंकर डीएनए। और जब इसी तरीके से एक दो और फिर आगे तीन फिर चार और उनके ऊपर डीएनए रैप होता चला जाता है, तो ये हमारे पास बनाते हैं न्यूक्लियोसोम। ये पूरी एक यूनिट क्या बनाती है हमारे पास, ये पूरी एक यूनिट मिलके हमारे पास एक क्या बनाती है, न्यूक्लियोसोम। और न्यूक्लियोसोम जैसे ही बनेगा उसके बाद और बहुत सारे यूनिट्स ऐसे अटैच होंगी और वो न्यूक्लियोसोम बनाएंगी और फिर हमारे पास क्रोमेटिन बन जाएगा और क्रोमेटिन के बाद हमारे पास क्रोमोसोम बन जाएगा। अब हम पैकेजिंग के लिए यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे देखो जैसे मैंने आपको बताया, ये हमारे पास हमारा डीएनए है। और डीएनए ये है हमारे पास टू नैनोमीटर है, जो कि हमारे पास नेक्ड डीएनए है, डबल हेलिक्स डीएनए जो कि टू नैनोमीटर है यहाँ पर। और यहाँ पे उसके सॉरी उसके बाद सबसे पहले नेक्ड डीएनए हमारा डबल हेलिक्स टू नैनोमीटर की फॉर्म में अरेंज है। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया हिस्टोन की ऑक्टामर है और इसके बाद यहाँ पर इसके ऊपर डीएनए रैप हो गया है और यहाँ पर ये एच वन है जो दो डीएनए को जोड़ रहा, दो हिस्टोन ऑक्टामर को जोड़ रहा है, इसको हम लिंकर डीएनए बोलते हैं। इसके अराउंड डीएनए रैप है, नेगेटिवली चार्ज है। तो इस तरीके से टेन नैनोमीटर की एक स्ट्रक्चर बना देता है, जिसको हम बोलते हैं beads on a string forms forms of chromatin. मतलब क्रोमेटिन की एक ऐसी फॉर्म जिसमें हमें लगता है कि एक स्ट्रिंग के ऊपर बीड्स अरेंज हैं, तो हम इसे बोलते हैं कि ये टेन नैनोमीटर की स्ट्रक्चर अब कॉम्पैक्ट हो गई है और भी ज़्यादा छोटा होता जा रहा है, कॉम्पैक्ट होता जा रहा है। उसके बाद थर्टी नैनोमीटर की क्रोमेटिन बनेगी। इसमें क्या होगा, थर्टी नैनोमीटर में हमारे पास यहाँ पर थर्टी नैनोमीटर में बहुत सारी प्रोटीन इसके साथ अटैच हो जाती हैं और यहाँ पर ये दो तरीके से अरेंज हो सकता है, या तो अल्टरनेटिव फॉर्म में ये अरेंज हो सकते हैं, एक न्यूक्लियोसोम ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक ऐसे, फिर एक और ऐसे, या फिर एक जिगजैग, सॉरी ये तो zigzag pattern, alternate zigzag zigzag pattern है जिसमें एक ऐसे है, एक ऐसे, एक ऐसे और फिर एक और ऐसे। अल्टरनेटिव में ऐसे होता है, एक ऐसे होता है और फिर ऐसे, ऐसे और ऐसे और ऐसे, ये सिक्स सब यूनिट की एक अल्टरनेटिव फॉर्म होती है। इस तरीके से भी ये न्यूक्लियोसोम अरेंज होते हैं। तो एक तरीके से ये जिगजैग और अल्टरनेटिव फॉर्म में दो तरीके से हमारे पास अटैच होते हैं न्यूक्लियोसोम। तो उसके बाद ये थर्टी नैनोमीटर की एक स्ट्रक्चर बना देते हैं और भी कॉम्पैक्ट हो जाता है। और उसके बाद हमारे पास क्रोमोसोम की एक्सटेंडेड फॉर्म बनती है जो कि नॉन कंडेंस्ड लूप होती है, जो कि 300 नैनोमीटर की स्ट्रक्चर बनाते हैं। हमेशा यहाँ पर एक स्कैफोल्ड प्रोटीन होते हैं, इसलिए हम इसको स्कैफोल्ड मॉडल भी बोलते हैं। स्कैफोल्ड प्रोटीन इसके साथ अटैच होती हैं और ये प्रोटीन इसको और ज़्यादा कंडेंस कर देती हैं। उसके बाद जब इन प्रोटीन की आपस में इंटरेक्शन होती है तो 700 नैनोमीटर का क्रोमोसोम बनता है एंड एंड में 1400 नैनोमीटर का एक क्रोमोसोम बन जाता है, जिसको हम मेटाफेज क्रोमोसोम बोलते हैं, जिसमें क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर बहुत ईजिली विजिबल होती है। तो जिसको हम, क्योंकि मेटाफेजिक क्रोमोसोम हमेशा प्लेट पर आते हैं माइटोसिस के टाइम पे या मियोसिस के टाइम पे, तो इसलिए हम इनको ईजिली माइक्रोस्कोप के थ्रू देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये मेटाफेज क्रोमोसोम बहुत ज़्यादा कंडेंस फॉर्म हमारे पास मिल जाती है हमें। तो इसके कई सारे मॉडल होते हैं, लाइक थर्टी नैनोमीटर का एक मॉडल होता है, थ्री हंड्रेड नैनोमीटर का एक मॉडल होता है, स्कैफोल्ड मॉडल होता है और यहाँ पर ये सोलेनॉइड मॉडल होता है, इसको हम सोलेनॉइड मॉडल बोलते हैं, जिसमें थर्टी नैनोमीटर की स्ट्रक्चर बनती है। तो यहाँ पे आप ये चेक कर सकते हो, यहाँ पे ये दिखा भी रखा है, लाइक ये हिस्टोन है, इसमें इन्होंने यूनिट्स नहीं बना रखे हैं, आप इसको जोड़ लो, चार यूनिट मान लो इसके हैं। ये पॉजिटिवली चार्ज है histone protein, negatively charge DNA इसके अराउंड रैप हो रखा है। और उसके बाद यहाँ पर ये लिंकर डीएनए है जिसको हम एच वन बोलते हैं। ये पूरा दो उसका जब तक यहाँ से लेके डीएनए रैप होने के बाद नेक्स्ट हिस्टोन यूनिट के साथ अटैच नहीं होता, उसको हम न्यूक्लियोसोम बोल देते हैं। और एच वन यहाँ पे प्रोटीन इसके साथ अटैच है। और ये जो बीच का रीजन होता है, जो कि दूसरी हिस्टोन के साथ अटैच होने से पहले और एच वन लिंकर से हटने के बाद का जो प्रोटीन, जो डीएनए का पोर्शन होता है, उसको इंटरन्यूक्लियोसोम बोल देते हैं। ये इलेवन नैनोमीटर का एक हमारे पास स्ट्रक्चर बनाती है न्यूक्लियोसोम की। तो आप ये न्यूक्लियोसोम के बारे में याद रखना, मॉडल के बारे में याद रखना, सोलेनॉइड मॉडल, स्केफोल्ड मॉडल। तो यहाँ पे पढ़ भी लो थोड़ा सा। इन्होंने लिखा है कि the DNA double helix is wrapped around the core protein namely histone, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, which is basic in nature. And जो हिस्टोन प्रोटीन होती है वो दो मॉलिक्यूल से मिलकर बनी होती है, H two A, H two B, H three and H four. Two molecule से बनकर मिलकर बनी हुई होती है। इन तीन, इन चारों के दो दो मॉलिक्यूल अटैच होते हैं। उसके बाद है each core with each core with two turns of DNA. यहाँ पे जो ये हिस्टोन की कोर प्रोटीन है, जो इसको कोर प्रोटीन बोलते हैं, इसमें चार सब यूनिट है, इसके साथ डीएनए के टू टर्न्स रैप होते हैं इस तरीके से, right, around it approximately with 150 base pair and is termed as nucleosome, जिसको न्यूक्लियोसोम बोलते हैं। The basic unit of chromatin, जिसको हम बोलते हैं कि क्रोमेटिन की सबसे ज़्यादा बेसिक यूनिट है, सबसे ज़्यादा पहले वाली यूनिट है। Nucleosomes are separated by spacer DNA to which histone H one is attached. Histone H one के बारे में मैंने आपको बताया, ये एक लिंकर डीएनए है। The continuous string of nucleosome representing beads on a string forms of chromatin is termed as a 10 nanometer fiber and the length of the DNA is considerably reduced by the formation of 10 nanometer fiber. जैसे ही 10 नैनोमीटर फाइबर का एक स्ट्रक्चर बनता है तो हम बोलते हैं कि लेंथ जो है डीएनए की बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है। उसके बाद 10 नैनोमीटर फाइबर के बाद फर्दर कॉइलिंग होती है और एक 30 नैनोमीटर का फाइबर बनता है जो कि एक सोलेनॉइड स्ट्रक्चर प्रोवाइड करता है, जिसमें सिक्स न्यूक्लियोसोम जो होते हैं हर टर्न में अरेंज होते हैं। उसके बाद थर्टी नैनोमीटर फाइबर का एक और आगे नेक्स्ट एक और लूप बनती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है, जिसमें फाइबर जो है वो अटैच होते हैं एटी रिच रीजन्स। जो फाइबर होता है डीएनए का वो अटैच हो जाता है एटी सॉरी जो फाइबर होते हैं इसके हिस्टोन प्रोटीन के, वो फाइबर एटी रिच रीजन जो डीएनए पर होता है उसके साथ अटैच हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर इस फाइबर पर स्केफोल्ड प्रोटीन प्रेजेंट होती है, यहाँ पर रीजन होते हैं स्केफोल्ड एसोसिएटेड रीजन, तो यहाँ पर ये इसके साथ एटी रिच रीजन के साथ जाकर के अटैच हो जाते हैं। During this course of mitosis the loops are further coiled, the chromosome condense and become visible. Now ये प्योरली हमें विजिबल होने लग जाते हैं मेटाफिजिक क्रोमोसोम, और इस तरीके से हमारा बहुत बड़ा डीएनए जो है वो ऑर्गेनाइज्ड हो जाता है, किसके अंदर, एक छोटे से न्यूक्लियस के अंदर। तो I hope आपको ये ऑर्गेनाइजेशन अच्छे से समझ आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम स्ट्रक्चर ऑफ आरएनए के बारे में बात करेंगे। Organisation of DNA in the cell, ये इसी तरीके से इतना ही ईजी है। आप बस इस डायग्राम को याद रखो और इन मॉडल्स को याद रखो, इस पूरे डायग्राम को एक बार अच्छे से रीड कर लेना। I hope आपको ये समझ आ जाएगा। Thank you friends.